राज्य में बढ़ती corona ने सभी सरकारी एजेंसियों के होश उड़ा दिए हैं और प्रशासन अब बढ़ते corona संक्रमण को रोकने के लिए सख्त कदम उठाने के लिए तैयार है।
इसके लिए कलेक्टर रविंद्र ठाकरे के निर्देशानुसार पूरे जिले में सख्त कदम उठाए गए। सबसे पहले सभी दूध, सब्जी, अखबार, किराना और होटल व्यवसायों का परीक्षण करने के लिए बड़ी संख्या में उपाय किए जा रहे हैं। साथ ही प्रशासन शादी समारोह, भीड़भाड़ वाले स्थानों, विशेष आयोजनों आदि पर कड़ी नजर रखेगा। यह सच है, लेकिन पिछले दो से चार महीनों से नागरिकों द्वारा जो लापरवाही बरती जा रही है, जिस तरह नागरिक corona के भय मन से निकालकर कोविड 19 के नियमों को ताक पर रखकर लोग बेखौफ घूम रहे हैं। सोशल मीडिया, टीवी चैनलों और अखबारों में बढ़ते corona प्रसंग और इससे होने वाली लोगों की मृत्यु की खबरों से कोई फर्क नहीं पड़ता है। लोगों द्वारा हर जगह एक बड़े corona ब्लास्ट की संभावना नकारी नहीं जा सकती। इसका एक प्रत्यक्ष उदाहरण तहसील के मुख्यालय सावनेर शहर का साप्ताहिक बाजार है, जिसे प्रतिदिन देखा जा सकता है। शहर की मुख्य सड़कों पर नियमित और साप्ताहिक बाजार स्थानीय नगर पालिका प्रशासन के कर्तव्य का परिचय देता है और साथ ही मुख्य बाजार में भीड़ या सामाजिक दूरी पर किसी का कोई नियंत्रण नहीं है। इसके समाधान के रूप में पिछले दो दिनों से शहर प्रशासन अनाउंसमेंट कर अपने स्वयं की वाह-वाह कर रहा है। स्ट्रीट की दुकानों में कोई सैनिटाइजर नहीं है, कोई फेस मास्क नहीं है, कोई सामाजिक दूरी नहीं है। ऐसा ही नजारा शहर के बैंकों में भी है। अगर corona का जल्द ही कोई बड़ा विस्फोट होने पर किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। corona महामारी की यह बढ़ती श्रृंखला वर्तमान में टूटती नहीं दिख रही है। जब तक कि स्थानीय तहसील, शहर और पुलिस प्रशासन संयुक्त और कठोर कार्रवाई नहीं करते हैं, तब तक corona की चेन टूटते नहीं दिखेगी। BCN news के लिए सावनेर से किशोर ढुंडले की रिपोर्ट।